नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सबका स्वागत है। दोस्तों, कल हमने वीडियो में जाना था कि कैसे सातवाहन वंश का ह्रास हुआ, कैसे सातवाहन वंश समाप्त हो गया था। लेकिन एक बार फिर से सातवाहन वंश पुनः अस्तित्व में आया और उसका पुनरुत्थान हुआ और इसका श्रेय गोतमीपुत्र शातकर्णी को जाता है। तो इस वीडियो में हम गोतमीपुत्र शातकर्णी के बारे में जानेंगे कि किस तरह से उन्होंने सातवाहन वंश का पुनरुत्थान किया। तो चलिए फिर ज़्यादा देर न करते हुए हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। सातवाहनों की शक्ति एवं प्रतिष्ठा को पुनः स्थापित करने का श्रेय गोतमीपुत्र शातकर्णी को जाता है। नासिक प्रशस्ति में उसे अक्षरात वंश का विनाशक तथा सातवाहन वंश की प्रतिष्ठा का पुनः संस्थापक कहा गया है। सातवाहनों का वह सबसे महान राजा था। उसने छिन्न भिन्न सातवाहन साम्राज्य को अपने पराक्रम से पुनः संगठित किया एवं इसका विस्तार किया। संभवतः अपने वंश का वह तेईसवां राजा था। वह पहला सातवाहन राजा था जिसके नाम के साथ उसकी माता के नाम का भी उल्लेख मिलता है। उसी के समय से इस वंश के राजाओं में अपने नाम के साथ अपनी माता का नाम रखने की भी परंपरा चल निकली। इससे पता चलता है कि इस समय से राज्य में मातृसत्तात्मक तत्व भी महत्वपूर्ण बन गए। नासिक प्रशस्ति तथा रानी गौतमी बलश्री के अभिलेखों से गोतमीपुत्र शातकर्णी के विजय अभियानों का अंदाज लगाया जा सकता है। नासिक प्रशस्ति तथा जोगल थैम्बी से प्राप्त चांदी के सिक्कों से विदित होता है कि सातवाहन राजा ने शक शासक नहपान को युद्ध में पराजित किया तथा उसके सिक्कों पर पुनः अपना नाम खुदवाया। नहपान को पराजित कर उसने महाराष्ट्र में उसके निकटवर्ती क्षेत्र में फिर से सातवाहनों की सत्ता स्थापित की। पूना के निकट मामाल से प्राप्त एक सरकारी आदेश पत्र जो अमात्य के नाम जारी किया गया था, से भी महाराष्ट्र पर सातवाहनों के अधिकार की पुष्टि होती है। उसके पुत्र वशिष्ठीपुत्र पुलमयी के नासिक अभिलेख में उसे अनेक युद्धों का विजेता, शत्रुओं का संहारक एवं विजय पताका फहराने वाला कहा गया है। रानी गौतमी बलश्री के अभिलेख से पता चलता है कि उसने शकों की अक्षरात शाखा, यवनों एवं पहवों की शक्ति का उन्मूलन किया। उसकी विजयों के परिणाम स्वरूप सातवाहन दक्षिण के सर्वप्रमुख शक्तिशाली शासक बन बैठे। उसने अपने राज्य का भी विस्तार किया। उसके साम्राज्य के अंतर्गत आसिक, गोदावरी और कृष्णा का मध्यवर्ती क्षेत्र, असक, मूलक, सूरत, कुकर या कुकर, पर्यात, अपरांत, अनुप, विदर्भ और अकारावंती के प्रदेश सम्मिलित थे। इसके अतिरिक्त विंध्य से मलय पर्वत तक के समस्त पर्वतों तथा पूर्वी से पश्चिमी घाटों तक का भी वह मालिक था। उसने पश्चिमी के मालिक तथा प्रतिष्ठान के मालिक की उपाधियां धारण की। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।